नमस्कार and hello everyone, Dharmis Cake-n-Bake में आप सबका स्वागत है and happy world chocolate day to everyone. आज वर्ल्ड Chocolate Day है तो मैंने सोचा कि दो chocolate केक्स आपके साथ शेयर की जाए और ये मेरी सबसे टॉप सेलिंग केक्स है क्योंकि ये दोनों chocolate मूस cake है, तो मैंने सोचा कि आपके साथ शेयर किया जाए। तो चलिए शुरू करते हैं cake बनाना। तो हमने यहाँ Oddy Ecobake पेपर ले लिया है जिससे हम पूरे टिन को कवर करेंगे। Oddy Ecobake paper hassle free और बहुत ही कन्वीनियंट है और इसमें कोई भी हार्मफुल केमिकल्स नहीं है, इसलिए हमारे लिए यूज़ करना बहुत ही अच्छा रहेगा। तो हम यहाँ वन के जी का cake बना रहे हैं, इसलिए हमने यहाँ एट इंचेस का टिन लिया है जिसमें अब हम Oddy Ecobake पेपर के कटिंग्स इस तरह से अरेंज कर लेंगे। हम यहाँ वन के जी का cake बना रहे हैं तो हमने यहाँ टू कप chocolate प्रीमिक्स लिया है जिसमें हम वन कप पानी ऐड करेंगे और हमारा कप 200 ml का है। अगर आप 250 ml के कप से मेजरमेंट लेते हो तो उसी हिसाब से हमें लेना होगा और रेशियो सेम ही रहेगा। अब हम अच्छे से cake बैटर बना लेंगे और बैटर में एक भी लम्स ना रहे वो बात का हम ध्यान रखेंगे। अगर आपको cake को कढ़ाई में बेक करना है तो प्रीहीटेड कढ़ाई में 10 मिनट के लिए फुल फ्लेम पर और 30 मिनट के लिए लो फ्लेम पर हम बेक कर लेंगे। अगर आप ये cake ओवन में बेक करना चाहते हो तो आप बेकिंग मोड पर 180 डिग्री सेल्सियस पर 30 मिनट के लिए ओवन में cake को बेक कर सकते हो। अब हम ये cake बैटर को टिन में ट्रांसफ़र कर लेंगे और हम cake को भी बेक कर लेंगे। तो हम सबसे पहले यहाँ chocolate मूस बना लेंगे। उसके लिए मैंने यहाँ व्हिपिंग क्रीम ले ली है और मैंने ज़्यादा क्वांटिटी में ली है क्योंकि मुझे इससे ही कवर भी करना है cake को, और फिलिंग्स में भी यही क्रीम जाएगी। तो इसके लिए मैंने व्हिपिंग क्रीम ले ली है। अब मैंने बहुत सारा गनाश ऐड कर दिया है। जो हमारा व्हिपिंग क्रीम का पार्ट है उसका वन फोर्थ पार्ट मैं यहाँ chocolate गनाश ऐड करती हूँ और इसकी डिटेल रेसिपी हमने ऑलरेडी आपके साथ शेयर की है जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है। आप गनाश कैसे बनाना है, प्रॉपर फ्रॉस्टिंग के लिए गनाश कैसे बनाना है, ये वाला मेरा फ्रॉस्टिंग वाला ही गनाश है तो उसकी लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप उधर चेक कर सकते हो। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम cake बनाने की शुरुआत करेंगे। तो यहाँ सबसे पहले हमने वन के जी का cake बेक कर लिया है जिसको हम तीन लेयर्स में कट करने वाले हैं। और बहुत सारे फ्रेंड्स हमें पूछते हैं कि आप कौन से लेयर किधर रखते हो cake प्लेसिंग में, तो मैं यहाँ बता दूँ कि यहाँ जो हमारा सबसे पहले टॉप लेयर है वो हम कट करेंगे, उसके बाद मिडल लेयर और उसके बाद बेस लेयर। तो बेस लेयर को मैं वैसे ही रहने देती हूँ और जो सेकेंड लेयर में रखती हूँ वो मेरा टॉप लेयर होता है और जो थर्ड लेयर है तो वो हमारा जो मिडल लेयर हमने निकाला था उसको मैं टॉप लेयर में रखती हूँ। तो इस तरह की मेरी लेयर्स की प्लेसिंग रहती है। तो अब हमारा यहाँ लेयर्स कट होके रेडी हो गया है और सबसे पहले हम बेस लेयर को अच्छे से सोक कर लेंगे। तो अब हम cake की लेयरिंग स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ मूस क्रीम लगाएंगे और वो भी हम पैलेट नाइफ से यहाँ स्प्रेड कर देंगे। अच्छे से स्प्रेड करने के बाद हम गनाश भी ऐड कर देंगे और गनाश को भी अच्छे से स्प्रेड करेंगे। आप यहाँ गनाश के जगह chocolate सॉस भी ऐड कर सकते हो, वो भी एक अच्छा ऑप्शन है। आप कोई भी दोनों में से एक यूज़ कर सकते हो, लेकिन ये स्किप मत करना क्योंकि यहाँ बीच में गनाश या तो chocolate सॉस ऐड करने से cake का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। अब हम यहाँ उसके बाद चोको चिप्स भी ऐड कर देंगे और सेकेंड लेयर रख देंगे। बस इसी तरह से हम पूरी cake की स्टैकिंग कर लेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ साइड से कवर कर लेंगे ताकि हमारी cake परफेक्ट स्ट्रेट बने और उसके बाद हम सेकेंड लेयर को भी सोक कर लेंगे। सोकिंग तो हम करते ही है, लेकिन उसमें भी छोटी-छोटी बातों का हमें ध्यान रखना पड़ता है। जैसे जो बेस लेयर है उसको हम सिर्फ सेवेंटी परसेंट ही सोक करेंगे क्योंकि यहाँ बेस लेयर को आराम से मॉइस्चर मिल सकता है जो सेकेंड लेयर और थर्ड लेयर में से आता है वो। और सेकेंड और थर्ड लेयर को हम हंड्रेड परसेंट सोक करेंगे क्योंकि वो अच्छे से सोक होने चाहिए, वरना cake के क्रैक होने के चांसेस ज़्यादा है। और बेस लेयर को हमें सेवेंटी परसेंट ही सोक करना है। इसलिए अगर हम बेस लेयर को ज़्यादा सोक करते हैं तो कभी-कभी cake ट्रांसफ़र के टाइम हमारा cake टूट जाता है, इसलिए ये बात का हमें खास ध्यान रखना होगा। अभी मैं यहाँ आज बेकरी स्टाइल फिनिशिंग करने वाली हूँ। जैसे कि बेकरी में यहाँ थर्ड लेयर के बाद डायरेक्ट क्रीम अप्लाई कर कर फाइनल फिनिशिंग करते हैं, बस उसी तरह से मैं भी आज ट्राई करने वाली हूँ। देखते हैं कि कैसा फिनिशिंग होता है। तो मैंने यहाँ थर्ड लेयर के बाद क्रम कोटिंग के लिए क्रीम नहीं लगाई थी, मैंने डायरेक्ट ही थर्ड लेयर के बाद ज़्यादा क्रीम डालकर पैलेट नाइफ से स्प्रेड कर लिया था। अब जहाँ क्रीम कम लग रही है वहाँ साइड्स पे भी मैं क्रीम लगा दूँगी और ऊपर भी मैंने अच्छे से क्रीम लगा दी है। जितनी हमें फाइनल फिनिशिंग के लिए ज़रूरत है उतनी क्रीम मैंने ऊपर भी लगा दी है। बस अभी साइड्स में थोड़ी क्रीम लगाकर अब हम यहाँ इसकी अच्छे से फिनिशिंग कर लेंगे। इनिशियल लेवल पे हम यहाँ पैलेट नाइफ से ही फिनिशिंग कर देंगे। उसके बाद हम यहाँ सॉफ्ट स्क्रैपर यूज़ कर कर इसकी अच्छे से फिनिशिंग कर देंगे। कभी-कभी ऐसी चीज़ भी ट्राई करनी चाहिए तो हमें पता चलता है कि बेकरी वाले भी कैसे फटाफट इनकी cake की फिनिशिंग करते हैं। हालांकि उनकी प्रैक्टिस ज़्यादा होती है हमसे, लेकिन ऐसे ट्रिक्स भी ट्राई करना चाहिए। और मेरे हिसाब से तो ये हंड्रेड परसेंट यूज़फुल है।
तो अब हम यहाँ cake को अच्छे से सॉफ्ट स्क्रेपर से फिनिशिंग कर देंगे। और ये ट्रिक जो बिगनर्स है वो भी एक बार ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि ऐसी ही छोटी छोटी ट्रिक्स ट्राई करने से हमारा फिनिशिंग भी अच्छा होता जाएगा और प्लस हम नई नई ट्रिक्स भी सीखते जाएँगे। और आज मैं ये cake chocolate ग्लेज से कवर करने वाली हूँ और chocolate ग्लेज कैसे बनाना है वो भी मैंने इस वीडियो में आपके साथ शेयर किया हुआ है, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अब मैंने यहाँ cake को केक बोर्ड पर ट्रांसफ़र कर लिया है और हम इस cake को 10 मिनट के लिए फ्रीज में सेट होने के लिए रख देंगे, क्योंकि इसके ऊपर हम उसके बाद chocolate ग्लेज भी लगाने वाले हैं। तो हमारा chocolate ग्लेज इस पर फटाफट अच्छे से सेट हो जाएगा। तो यहाँ मैंने chocolate गनाश ले लिया है, जिसमें मैं तीन टेबलस्पून यहाँ पानी ऐड करूँगी और दो टेबलस्पून जितना हम यहाँ न्यूट्रल जेल ऐड करेंगे, जिससे यहाँ chocolate ग्लेज की अच्छे से शाइनिंग भी आ जाएगी। आप देख सकते हो कि हमारा यहाँ chocolate ग्लेज बस तीन इंग्रेडिएंट से रेडी हो गया है। इसे सबसे पहले हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ मेरी एक मिस्टेक छोटी सी हो गई कि chocolate ग्लेज तो बना लिया, लेकिन उसको मैं सीव करना भूल गई, क्योंकि इसमें जो न्यूट्रल जेल के छोटे-छोटे बबल्स थे वो रह गए थे, वो अच्छे से मिक्स नहीं हो पाए। अगर मैंने इसे अच्छे से छान लिया होता तो मुझे यहाँ परफेक्ट और स्मूथ chocolate ग्लेज मिलता। और जब भी मैंने इसे cake पर डाला तभी मुझे यहाँ रियलाइज़ हुआ कि अभी आप देख सकते हो कि हमारी chocolate ग्लेज की कंसिस्टेंसी रिबन कंसिस्टेंसी है, बस यही हमारी परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। तो इससे हमारा chocolate ग्लेज cake पर अच्छे से स्प्रेड हो जाएगा। और प्लस हमने यहाँ इस तरह से सेटिंग भी कर लिया है, एक प्लेट रख दी है, उस पर हमने वायर रैक रख दिया है ताकि जो भी chocolate ग्लेज ड्रिप होगा वो डायरेक्ट प्लेट पर जाएगा। और मैंने यहाँ cake को भी वायर रैक पर शिफ्ट कर लिया है और मैंने स्पैचुला उसके अंदर ही रखा है ताकि हमें जब भी cake को केक बोर्ड पर शिफ्ट करना हो तो आसानी रहे। अब मैंने यहाँ chocolate ग्लेज अच्छे से ड्रिप भी कर दूंगी। आप देख सकते हो कि हमारा chocolate ग्लेज बहुत ही अच्छे से ड्रिप भी हो रहा है और cake पर स्प्रेड भी हो रहा है। आप भी एक बार ये chocolate ग्लेज की रेसिपी ज़रूर ट्राई करना और हमें कमेंट्स करके बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।
अब मैं यहाँ स्पैचुला लेकर भी अच्छे से यहाँ थोड़ा सा स्प्रेड कर दूंगी ताकि टॉप पर जो एक्स्ट्रा ग्लेज है वो नीचे ड्रिप हो जाए और नीचे के साइड वॉल्स है cake के वो भी अच्छे से कवर हो जाए। तो इस तरह से स्पैचुला की हेल्प से थोड़ी सी cake को कवर भी कर लूँगी और एक दो बार हम प्लेट के साथ टैपिंग करेंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा chocolate ग्लेज है वो नीचे ड्रिप हो जाए।
अब हमारा cake यहाँ chocolate ग्लेज से अच्छे से कवर हो गया है तो अब मैं यहाँ इसे cake बोर्ड पर भी ट्रांसफ़र कर लूँगी और ट्रांसफ़र करना भी बहुत ही इजी है। और क्योंकि cake चिल थी तो हमारी cake पर chocolate ग्लेज भी अच्छे से सेट हो गया था। अब मैंने यहाँ थोड़ा सॉफ्ट स्क्रैपर ले लिया है, जिससे थोड़ा अच्छे से फिनिशिंग भी कर दूँगी। उसके बाद मैं यहाँ जिगजैग स्क्रैपर लेके इस तरह से cake वॉल्स पर जिगजैग डिज़ाइन कर लूँगी। इससे हमारी cake और भी अच्छी लगेगी। अब हम यहाँ cake बोर्ड भी अच्छे से टिश्यू से साफ़ कर लेंगे और आज हम यहाँ थोड़ी सी यूनिक डिज़ाइन देखने वाले हैं और ये डिज़ाइन बहुत ही इजी है और बिगनर फ्रेंडली भी है। तो मैंने यहाँ आर इलेवन नोज़ल ले लिया है, जो रोज़ बनाने का नोज़ल रहता है वो, उसको मैंने पाइपिंग बैग में अच्छे से फिट भी कर लिया है। अभी जो नोज़ल की साइड की जो पतली टिप है, वो साइड मैं इस तरह से गनाश से लाइनिंग कर रही हूँ ताकि हमें एक शेडिंग इफ़ेक्ट मिले। तो मैंने यही एक चीज़ ट्राई की थी और मैंने यहाँ मूस क्रीम भर ली है जो हमने पहले बनाकर ही रखी थी, वो मैंने इस तरह से फिल कर दी है। अब हम यहाँ एक एक पेटल बनाते जाएँगे। जो पतली वाली टिप है, मैंने उसे ऊपर की साइड रखा है और जो मोटी वाली टिप है, मैं वो नीचे की साइड रख रही हूँ। बस इस तरह से हमें अलग अलग पेटल बनाना है। सिंगल सिंगल पेटल हमें बनाते जाना है ताकि हमारा बहुत ही प्यारा डिज़ाइन एंड में बन जाएगा, एक पूरा बड़ा फ्लावर बन जाएगा। और आप देख भी सकते हो कि यहाँ गनाश की हल्की हल्की सी बॉर्डर आ रही है। स्टार्टिंग में एक दो पेटल में वैसा हुआ, लेकिन उसके बाद अच्छे से यहाँ गनाश की बॉर्डर भी आ रही है। मैंने जस्ट एक ट्रिक ट्राई की थी, लेकिन वो यहाँ अच्छी भी लग रही है। तो ये ट्रिक बहुत ही सक्सेसफुल है, तो आप भी अपनी रेसिपी में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और बहुत सारे फ्रेंड्स हमारे कमेंट्स में क्वेश्चंस पूछते हैं कि मैम आप कौन सा प्रीमिक्स यूज़ करते हो, जबकि मैं हर एक वीडियो में बताती हूँ कि मैं प्रिस्टिन का प्रीमिक्स यूज़ करती हूँ और हमने स्पेशली इसके लिए Question Answer सेशन वीडियो भी आपके लिए बनाया है, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है, तो आप वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। इनकेस आपकी दूसरी भी जो कोई डाउट्स रह गए और वो हमने वीडियो में बताया है तो आपके लिए भी हेल्पफुल रहेगा। तो आप हमारी चैनल को पर ज़रूर विजिट कीजिएगा और वो वीडियोस भी एक बार चेक कर लीजिएगा। बस इसी तरह से हम पूरी डिज़ाइन बनाते जाएँगे। तो मैं यहाँ सेकेंड राउंड भी फिनिश कर दूँगी। मैक्सिमम हमारे यहाँ थ्री टू फोर राउंड्स के पेटल्स बनेंगे। मुझे लगता है कि फोर राउंड्स बनेंगे। आप देख सकते हो कि हमारा यहाँ डिज़ाइन रेडी हो गया है। टोटल यहाँ फोर राउंड्स बन चुके हैं और ये cake बहुत ही प्रिटी लग रही है और ये खाने में भी टेस्टी है और दिखने में भी बहुत ही प्रिटी है। अब मैं यहाँ बीच में इस तरह के छोटे-छोटे chocolate बॉल्स भी ऐड कर दूंगी ताकि हमारी cake और भी अच्छी लगे। आपको ये डिज़ाइन अच्छी लगी हो तो हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताना।
अब मैं यहाँ cake के बॉटम को इस तरह से मिक्स चोको चिप्स से कवर कर दूंगी ताकि हमारी cake और भी सुंदर लगे। और ये बहुत ही इजी है और बिगनर फ्रेंडली भी है। जो फ्रेंड्स बिगनर्स है उन्हें अभी-अभी cake बनाना सीखा है तो ये डिज़ाइन ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। जब भी आपको कभी अर्जेंट ऑर्डर आता है तो ऐसी डिज़ाइन आप फटाफट बना के अच्छे से cake भी डिलीवर कर सकते हो। अगर आपको ये Cake Design पसंद आई हो तो इस वीडियो को Like और Share ज़रूर कीजिएगा। हमारी यहाँ cake रेडी है। अब हम यहाँ दूसरी cake भी बना लेंगे। तो उसके लिए मैंने इस तरह से ओपन स्टार नोज़ल ले लिया है, जिसमें मैंने मूस क्रीम ही फिल कर दी है और ये हाफ के जी का cake है। तो इस तरह से अब हम यहाँ बॉटम में इसकी बॉर्डर भी कर देंगे और ऊपर भी हम इस तरह से टॉप पर रोजेट्स बनाते जाएंगे और इस तरह से हम रोजेट्स बनाएंगे। सेम नोज़ल से मैंने रोजेट्स बना लिए हैं और आप देख सकते हो कि हमारी यहाँ बॉर्डर बहुत ही अच्छी लग रही है। सेम नोज़ल से आप बहुत सारी डिज़ाइंस भी बना सकते हो और ऐसी वीडियोस मैंने हमारे Instagram चैनल पे भी शेयर की हुई है, तो आप एक बार ज़रूर पेज भी विज़िट करिएगा और चेक ज़रूर कीजिएगा। तो इस तरह से हमारी यहाँ दूसरी cake भी रेडी होने आई है। आपको दोनों में से कौन सी Cake Design ज़्यादा अच्छी लगी वो हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताना। आपकी कमेंट्स का ज़्यादा इंतज़ार भी रहेगा। तो इस तरह से मैंने टॉप की बॉर्डर भी कवर कर ली है। अब मैंने यहाँ फ्रॉस्टिंग वाला गनाश ले लिया है। ये भी ओपन स्टार नोज़ल ही है, लेकिन ये छोटी साइज़ में है। तो इस तरह से सेम जो मैंने क्रीम से डिज़ाइन की थी वही सेम डिज़ाइन मैं यहाँ गनाश से कर रही हूँ। लेकिन देखिए दोनों अलग-अलग फ्रॉस्टिंग है, तो यहाँ इसका दोनों का लुक भी बहुत अलग-अलग आ रहा है और ये बहुत ही अच्छा लग रहा है, थोड़ा सा रॉयल लुक भी लग रहा है।
तो बस ऐसी ही सिंपल डिज़ाइंस के साथ हमारी यहाँ बहुत ही अच्छे से cake रेडी हो गई है। और बीच के गैप को मैं यहाँ मिक्स chocolate चिप्स से कवर कर लूँगी। और आपसे सॉरी भी बोलना था क्योंकि मैं कमेंट्स में सबको पर्सनली रिप्लाई नहीं दे पाती हूँ, लेकिन हो सके उतनी मैं वीडियोस में, अ, रिप्लाई या आपके डाउट सॉल्व कर दूंगी। आपको आज का वीडियो कैसा लगा वो हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलेंगे ऐसी ही आसान सी cake वीडियोस के साथ। तब तक के लिए cake बनाइए, सबको खिलाइए और एंजॉय कीजिए। Bye bye.